Welcome to our channel Easy Explore Pharma. तो एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है हमारे चैनल Easy Explore Pharma पर। हम लोग digestive system के पार्ट्स के बारे में स्टडी कर रहे थे। यहाँ तक कि हमने लास्ट वीडियो में कुछ पार्ट्स ऑफ digestive system को कवर किया था। इस वीडियो लेक्चर में हम लोग कम्प्लीटली pancreas के बारे में स्टडी करेंगे। ये वीडियो लेक्चर थोड़ा शॉर्ट होगा। So without any delay let's begin. Pancreas start करने से पहले मैं आप लोगों को pancreas का डायग्राम दिखाना चाहती हूँ। ये है हमारा pancreas. दिखने में इतना अच्छा है, इसके बारे में सुनने उससे भी अच्छा है। ये pancreas देख लीजिए, ये कहाँ होता है? ये एक यू शेप्ड डिओडोन डिओडेनम के लिम्फ में होता है। लिम्फ कहने का मतलब डिओडेनम के किसी पार्ट्स में होता है। ये देख लीजिए, ये हमारा होता है डिओडेनम। ये यू शेप डिओडेनम है। इस यू शेप डिओडेनम के अंदर में pancreas होता है। यानी दिखने से भी समझ में आ रहा होगा ये पार्ट हमारा क्या है, ये हमारा pancreas है। ये देखिए, ये हमारे बाकी अदर पार्ट से भी ज्वाइंट है। तो आइए pancreas के बारे में स्टडी करते हैं। Pancreas क्या होता है? Pancreas एक इलोंगेटेड ऑर्गन है जो कि सिचुएटेड होता है in the limb of duodenum. ठीक है, तो ये था डायग्राम। अब हम लोग इसके बारे में स्टडी करेंगे। यहाँ देखिए, फर्स्ट पॉइंट को मैं ऑलरेडी बता चुकी हूँ that pancreas is a elongated organ which is situated in the limb of duodenum. ये पार्ट को डायग्रामेटिकली भी मैं आपको शो कर चुकी हूँ। अब आते हैं हमारे नेक्स्ट पॉइंट पे, that is parts of pancreas. Pancreas के जनरली टू पार्ट्स होते हैं। First part exocrine part and the second one is the endocrine part. Exocrine and endocrine part. Exocrine part में देखिए, एक्सोक्राइन पार्ट और इंडोक्राइन, ये जो भी ग्लैंड होते हैं, ये दो पार्ट्स होते हैं ग्लैंड के। ये इसलिए हम लोग ये भी बोलते हैं, या यहाँ पे ये भी लिखा है that it is compound, it is a glandular tissue. Pancreas contain two different kinds of glandular tissue. Glandular कहने का मतलब ये दोनों जो पार्ट्स होते हैं वो ग्लैंडुलर पार्ट्स होते हैं, exocrine gland and endocrine gland. देखिए, जो इंडोक्राइन पार्ट होते हैं उसको हम लोग क्या बोलते हैं, डक्टलेस। डक्टलेस मतलब इसके पास डक्ट नहीं होता है, वो अपने जो भी सिक्रेशंस होते हैं उनको डायरेक्टली ब्लड में ऐड करेंगे। फॉर एग्जाम्पल ये हमारा pancreas, फॉर एग्जाम्पल हमारा ये है pancreas.
इस pancreas में दो पार्ट्स हैं, एक हमारा एक्सोक्राइन है जिसके बारे में हम लोग अभी डिस्कस करेंगे। नेक्स्ट हमारा है इंडोक्राइन, इंडोक्राइन पार्ट, जो सपोज कोई सिक्रेशंस करना चाहता है, ये इसके सिक्रेशंस हैं, तो ये इसके सिक्रेशंस को डायरेक्टली हमारे ब्लड में ऐड कर देगा। इसके लिए किसी भी तरह का डक्ट की ज़रूरत नहीं है। वहीं दूसरे तरफ अगर एक्सोक्राइन पार्ट को, ये pancreas का एक्सोक्राइन पार्ट है, इसने किसी सिक्रेशंस को रिलीज किया, ये सिक्रेशंस को किसी डक्ट के पास जाने की ज़रूरत नहीं है, ये सॉरी ये डक्ट के पास जाने की ज़रूरत है क्योंकि इस पार्ट के पास क्या है, डक्ट है। एक्सोक्राइन पार्ट के पास डक्ट है और ये अपने सिक्रेशंस को डक्ट के थ्रू ऐड करेगा हमारे बॉडी में। तो ये भी जो इसके सिक्रेशंस होंगे डक्ट में ऐड करेगा और इस डक्ट के थ्रू हमारे बॉडी पार्ट्स में क्या हो जाएगा, डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। अब ये पॉइंट के बाद ये समझिए कि एक्सोक्राइन पार्ट के कुछ एग्जाम्पल्स होंगे, जैसे पैनक्रिएटिक अमाइलेज। पैनक्रिएटिक अमाइलेज ये एक पैनक्रिएटिक जूस है, मतलब pancreas जो भी जूस का Secretion करेगा और ये, ये कह लीजिए कि जो भी एंजाइम्स का Secretion करेगा वो कौन सा पार्ट करेगा, एक्सोक्राइन पार्ट। वहीं दूसरे तरफ अगर किसी तरह के हार्मोन का Secretion करेगा तो उसको क्या बोलेंगे, एक्सो इंडोक्राइन पार्ट से उसका Secretion हो रहा है। जितने भी हार्मोन्स होते हैं वो सारे क्या होते हैं, मोस्टली, नॉट ऑल, मोस्टली जो हार्मोन्स होते हैं वो इंडोक्राइन पार्ट से रिलीज होते हैं। उन सारे हार्मोन्स में से pancreas में two types of hormones generally और मेनली कह लीजिए या फिर दो तरह के हार्मोन्स ही पाए जाते हैं। First one is the insulin and second one is the glucagon. ये दोनों का Function क्या होता है, तो इंसुलिन क्या करता है, हमारे ब्लड ग्लूकोज लेवल को इंक्रीज करता है, सॉरी डिक्रीज करता है। वहीं दूसरे तरफ ग्लूकागोन का Function क्या होता है, ये ब्लड ग्लूकोज लेवल को इंक्रीज करता है। तो इतनी बात अच्छे से क्लियर हो जानी चाहिए कि pancreas के दो पार्ट्स हैं, एक्सोक्राइन एंड इंडोक्राइन। इंडोक्राइन को डक्टलेस कह रहे हैं, क्यों कह रहे हैं, क्योंकि वो अपने सिक्रेशंस को डक्ट के थ्रू ऐड नहीं करेंगे हमारे बॉडी में, वो डायरेक्टली ब्लड के थ्रू ऐड करेंगे। और वहीं एक्सोक्राइन में क्या था, इनके पास डक्ट है, ये डक्ट के थ्रू ही अपने सिक्रेशंस को हमारे बॉडी में ऐड करेंगे। इसके एग्जाम्पल्स पैनक्रिएटिक जूस सारे एक्सोक्राइन होंगे और जो भी हार्मोन्स रिलीज करेगा हमारा pancreas वो सारे क्या होंगे, इंडोक्राइन होंगे।
Mainly two types of hormones जो pancreas में प्रेजेंट होते हैं। First one is the insulin and second one is the glucagon. Insulin blood glucose level को डिक्रीज करने के लिए होता है और ग्लूकागोन ग्लूकागोन मतलब ग्लूकोज को इंक्रीज करने वाला, ठीक है। अब आते हैं इसके नेक्स्ट पार्ट में, that is composition में। जो मैंने अभी बताया वही यहाँ पे सेकंड पॉइंट में नोट करके लिखा गया है that pancreas contain two different kinds of glandular tissue and exocrine and endocrine. Exocrine मतलब जो पैनक्रियाटिक जूस करेगा और इंडोक्राइन मतलब इंसुलिन और ग्लूकागोन का Secretion करेगा। कंपोजिशन देखने से पहले एक पॉइंट और यहाँ पे आता है कि हम लोग बोलते हैं कि pancreas के जो भी जूस हैं वो क्या है, अल्कलाइन नेचर के हैं, बेसिक नेचर के हैं। और ये भी बात नोट करने वाली है कि pancreas के जो भी सिक्रेशंस या जूस होंगे वो सारे क्या होंगे, कलरलेस होंगे, वाटरी फ्लूइड जैसा होगा और अल्कलाइन होगा। अल्कलाइन क्यों होगा alkaline? Due to presence of N A H C O three, sodium bicarbonate के प्रेजेंस के कारण वो अल्कलाइन होगा। उसका पीएच 7.5 से 8 होगा। अब नेक्स्ट देखते हैं, next one is the composition. Composition और हम लोग कह सकते हैं उन कंपोजिशन का फंक्शंस क्या है, इसके बारे में स्टडी करेंगे। तो देखिए फर्स्ट जो एंजाइम्स का Secretion करेगा वो है amylolytic enzymes. Amylolytic enzymes, amylo generally हम लोग समझते हैं कि ये क्या है, कार्बोहाइड्रेट को इंडिकेट कर रहा है। लाइटिक मतलब क्या होता है, ब्रेकडाउन, मतलब ऐसा एंजाइम्स जो कि कार्बोहाइड्रेट का ब्रेकडाउन करेगा उस तरह के एंजाइम्स को क्या बोलेंगे, अमाइलोलाइटिक एंजाइम्स, जो कि pancreas सिक्रेट करेगा। Next one is the lipolytic. Lipo, lipo means क्या आ रहा है, लिपिड। लाइटिक मीन्स ब्रेकडाउन, जो लिपिड का ब्रेकडाउन करेगा उस एंजाइम्स को क्या कहेंगे, lipolytic enzymes. Next one is the proteolytic enzymes. Proteolytic means, proteo से क्या समझ आ रहा है, प्रोटीन, लाइटिक मीन्स ब्रेकडाउन, जो प्रोटीन का ब्रेकडाउन करेगा उसको बोलेंगे प्रोटियोलाइटिक एंजाइम्स। तो आइए इसी चीज को अच्छे से पॉइंट में स्टडी करते हैं। Composition of pancreatic juice, first one is the amylolytic enzymes. Amylolytic enzymes के अंदर में कौन-कौन से आ जाएंगे, पैनक्रियाटिक अमाइलेज। इसका Function क्या होगा, यहाँ देखिए Function कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन करना। Next one is the lipolytic enzymes. Lipolytic enzymes में क्या आ जाएंगे, pancreatic lipase, phospholipase A and B and colipase. और लिपोलाइटिक एंजाइम्स का Function क्या होगा, that is digestion of lipid. Next हो जाएगा प्रोटियोलाइटिक एंजाइम्स। प्रोटियोलाइटिक एंजाइम्स मतलब जो प्रोटीन का डाइजेशन करेगा।
क्या कौन कौन से आ जाएंगे? Trypsin, chymotrypsin, elastin and collagenase. ठीक है, अब आते हैं next one is the disorders of pancreas. Pancreas के कौन कौन से डिसऑर्डर्स हैं? फर्स्ट और बहुत ही famous disorder that is pancreatitis. Pancreatitis में क्या होता है, Pancreas में इन्फ्लामेशन हो जाता है और वहाँ पे जख्म और जख्म जैसा हो जाता है, रेड रेड जैसा इन्फ्लामेशन हो जाएगा। ये इन्फ्लामेशन एक्यूट हो सकता है, यानी थोड़े दिनों के लिए भी हो सकता है, वन और टू डेज के लिए, या फिर क्रॉनिक हो सकता है, यानी वन ईयर, टू ईयर और कुछ मंथ के लिए भी हो सकते हैं। इसके जनरली काउज होते हैं due to alcohol, heavy alcohol intake या फिर गाल स्टोन्स। नेक्स्ट वाला हमारा जो डिसऑर्डर्स होगा वो हो गया स्टीयाटोरिया। ये क्या होता है कि बहुत ही ज़्यादा जो स्टूल्स निकलते हैं इस केस में, वो स्टूल्स बहुत ही ज़्यादा बल्कि फॉल स्मेलिंग करेंगे एंड बहुत ही फ्रोती फ्रोती जैसा और क्ले जैसा होगा। और ये भी होता है कि उस स्टूल्स में जनरली अनडाइजेस्टेड फैट दिखेंगे, क्योंकि अगर फैट का डाइजेशन नहीं हो रहा है तभी हमारा, हमें ये डिजीज़ होता है। ठीक है, तो ये था हमारा Pancreas के बारे में। सो, इसके नोट्स दिए गए हैं हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, या फिर आप लोग डायरेक्टली नोट्स ले सकते हैं W W W dot Easy Explore Pharma dot online से। So thank you so much for watching us.